हाय एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत आपका। हरियाणा सरकार की तरफ से एक नया नोटिस जारी किया गया है आपकी एग्ज़ाम डेट को लेकर के, जो ग्रुप सी सीईटी का जो सेकंड एग्ज़ाम होने वाला है तो उसकी एग्ज़ाम डेट को लेकर के नया नोटिस जारी किया गया है। देखिएगा इसमें क्या कुछ बताया गया है। हरियाणा के जितने भी डिस्ट्रिक्ट हैं उनके डीसी को ये लेटर भेजा गया है। किसके लिए भेजा गया है वो है कि सीटिंग कैपेसिटी, यहाँ पर देखिए confirmation of the centre in various educational institute, यानी कि सेंटर बनाने के लिए, एग्जाम कंडक्ट करवाने के लिए जो सेंटर बनाए जाएंगे उनकी कन्फर्मेशन के लिए ये लेटर भेजा गया है। और आपके एग्जाम डेट देख लीजिएगा, आपके एग्जाम 20 जुलाई से ही स्टार्ट हो रहे हैं, 20-21 जुलाई से स्टार्ट हो जाएंगे। यहाँ पर डेट देख सकते हैं, 21, 27, 28 जुलाई है, फिर 31 जुलाई, फिर 3 अगस्त, तो आप डेट देख सकते हैं। और 29 तारीख तक, 29 सितंबर तक आपके एग्ज़ाम चलने वाले हैं। तो आगे देखिएगा, 5 दिन के अंदर अंदर ये सब सारी जो डिटेल है वो भेजनी है। और देखिएगा सारे डिस्ट्रिक्ट इसमें कवर किए गए हैं, सभी डिस्ट्रिक्ट को, सभी डिप्टी कमिश्नर को ये लेटर भेजा गया है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सक-, लगा सकते हैं cet qualify का, यानी कि अगर सीईटी मेंस में 4 गुना कैंडिडेट को ही बुलाते तो ये सिर्फ पंचकुला, यमुनानगर, चंडीगढ़ यहाँ पर सेंटर बना सकते थे, लेकिन सारे डिस्ट्रिक्ट कवर किए गए हैं। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं मेरे हिसाब से cet qualify कि सरकार को अगर cet qualify करना पड़ गया तो सेंटर बनाने में दिक्कत ना हो, तो सभी डिस्ट्रिक्ट, सभी डिस्ट्रिक्ट डीसी को ये लेटर भेज दिया गया है। तो ये थी छोटी सी अपडेट, good news आपके लिए। आपके जो एग्जाम हैं इस लेटर के हिसाब से 20 जुलाई से स्टार्ट हो रहे हैं, 20 जुलाई से 21 जुलाई यहाँ पर। तो आप अप्रोक्सीमेट ये शुरुआत के जुलाई के छोड़ दें तो अगस्त में आप मान के चलिएगा 3 अगस्त से आपका एग्जाम स्टार्ट होने वाले हैं ग्रुप सी सीईटी मेंस के। तो ये थी अपडेट, उम्मीद करता हूँ अच्छी लगी। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कोई डाउट हो तो क्वेश्चन हो कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट बार के अपडेट में, धन्यवाद।